Welcome और welcome back to my channel. मैं हूं Shruti Mishra और आपका स्वागत करती हूं आपके अपनी चैनल पे। सो गाइज़, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूं एक न्यूली लॉन्च प्रोडक्ट का Review. एंड गाइज़, ये है वैसलीन का gluta hya flawless glow serum in lotion, जो कि guys gluta glow, hyaluron and pro retinol के साथ आता है। ये ten times more powerful than vitamin C से है एंड ये नॉन स्टिकी फॉर्म। गाइस, इसके दो वेरिएंट अवेलेबल किए गए हैं और उसका अलग से Review मैं अपने चैनल पे शेयर कर चुकी हूँ। ये कहता है कि gluta hya serum in lotion है जो कि फ्लॉलेस ग्लो देता है। ये जो है एक ब्राइट एंड ग्लोइंग स्किन देने में मदद करता है, क्लिनिकली प्रूवन फॉर्मूला है, फ्लॉलेस ग्लो देता है स्किन को। ये हाइलुरोन है जो कि स्किन को हाइड्रेट करता है, डूई स्किन देने में मदद करता है। प्रो रेटिनॉल है जो कि स्किन को एक्सफोलिएट करता है, डेड स्किन को रिमूव करता है और इवन टोन बनाने में मदद करता है। डुअल यूवी फिल्टर के साथ आता है। सो गाइस, इसमें जो दो वेरिएंट हैं कुछ अलग अलग बातें करते हैं जो कि आपको अलग अलग Review में पता चल जाएगा। मैंने इसका दोनों का Review साथ में इसीलिए नहीं किया क्योंकि आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि कौन सा आपको परचेज करना है, इसलिए मैंने अलग अलग Review वीडियो डिटेल्स में शेयर किए। सो गाइज, अगर बात करें इसकी पैकेजिंग के बारे में तो गाइज ये आता है एक हेल्दी बल्कि ट्यूब के में और इसमें कोई कार्डबोर्ड बॉक्स नहीं आता। बैक में प्रोडक्ट की पूरी डिटेल दी गई है और इस तरीके का आपको फ्लिप फ्लॉप ओपनिंग मिल जाएगा। कंसिस्टेंसी की बात करेगा, जेल बेस है, क्रीम बेस है, लाइट है, बहुत ज़्यादा थिक और हैवी नहीं। तो बात करें प्राइस के बारे में तो ये आता है टू हंड्रेड एम एल की प्रोडक्ट क्वांटिटी के साथ। इसका प्राइस थ्री हंड्रेड रुपीज़ है और दोनों जो वेरिएंट हैं आपको नायका और अमेज़ॉन में आराम से मिल जाएंगे। बाकी मैं इनको टैग कर दूंगी स्क्रीन में, तो अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं तो आप परचेज़ कर सकते हैं। इंग्रेडिएंट लिस्ट की बात करें तो इंग्रेडिएंट लिस्ट आपको स्क्रीन में मिल जाएगी, आप पॉज करके चेक कर सकते हैं। सो गाइज, जैसे कि वैसलीन में बहुत सारे लोशन अवेलेबल थे, इन्होंने ये सीरम टाइप का लोशन लॉन्च किया, बहुत ही लाइट वेट टेक्सचर एंड ये कहीं से भी नहीं कहता कि ये बॉडी लोशन, इसको आप फेस और बॉडी दोनों में यूज़ कर सकते हैं। कहीं से भी नहीं बताया गया है कि इसको सिर्फ फेस पे यूज़ करना है, चाहे बॉडी पे लगाएं या फेस पे लगाएं। और गाइज, एब्जॉर्ब होने पे आप देख सकते हैं ये बिल्कुल non oily non sticky finish देता है। बात करें अगर रिजल्ट के बारे में, गाइज इन दोनों के ही वेरिएंट जो है मैंने दोनों यूज़ किए, दोनों की finish as it is same है, बस दोनों के जो एक्टिव हैं वो डिफरेंस करते हैं। जैसे कि एक में आपको रेटिनॉल मिल जाएगा, दूसरे में आपको नायासिनामाइड मिल जाएगा। तो ये आप पे डिपेंड करता है कि आप कौन से एक्टिव के साथ जाना चाहते हैं। फिनिश दोनों की सिमिलर है, कोई भी डिफरेंस नहीं है, दोनों ही हर स्किन टाइप वाले यूज़ कर सकते हैं। ये स्किन के हाइड्रेशन लेवल को बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं करते, इसलिए कोई भी skin type वाला इसको यूज़ कर सकता है। इसको स्किन लाइटनिंग एंड वाइटनिंग जैसा तो मैं बिलीव नहीं करती कि एकदम से कोई सफ़ेद या वो कर देगा। बाकी मैंने इसको जितने दिन यूज़ किया मुझे कोई एकदम स्किन वाइटनिंग लाइटनिंग इफेक्ट नहीं फील हुआ। बस ये स्किन को हाइड्रेट कर देता है, काम कर देता है और इसको आप यूज़ कर सकते हैं as a hydrating body lotion जो लॉन्ग टर्म में आपकी स्किन को थोड़ा सा ब्राइटन करे। गाइज ये जो फॉर्मूले हैं बहुत ही यूनिक एंड डिफरेंट है, समर में इनको ट्राई किया जा सकता है। मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगी, अगर आपको ये light weight serum base lotion या क्रीम यूज़ करना चाहते हैं तो आप इसको ट्राई कर सकते हैं। बस इसमें एसपीएफ नहीं है जो कि मुझे ड्रॉबैक लगा, दोनों में ही एसपीएफ मिसिंग है। तो अगर ये एसपीएफ के साथ आता तो ये टू इन वन की तरीके वर्क कर सकता था, आपको अलग से एसपीएफ लगाने की ज़रूरत ना पड़ती। सो गाइज ये था एक non sponsored video. I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नए वीडियो में किसी नए प्रोडक्ट के साथ, तब तक रखें आप अपना ख्याल। टेक केयर, बाय। बाकी।